सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार, स्वागत है आपका Saral Sanskrit Sugam Sanskrit में और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। आज के वीडियो में हम School lecturer 1st Grade RPSC का जो 2018 में वैकेंसी निकली थी, जिसका कि एग्ज़ाम हुआ था 4 जनवरी 2020 को, तो उस प्रश्न पत्र को इस वीडियो में हम हल करेंगे। इससे पहले हम सेकंड ग्रेड से संबंधित 4 प्रश्न पत्र हल कर चुके हैं और ये बात मैं आपको बहुत पहले बता चुकी हूँ कि अगर आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी संस्कृत से कर रहे हैं तो ये आवश्यक नहीं है कि आप उसी परीक्षा से संबंधित प्रश्न पत्र देखें। जो प्रश्न है, जिसे आरपीएससी संस्था है वो संस्कृत के पेपर करवाती है, तो चाहे फर्स्ट ग्रेड हो या सेकंड ग्रेड हो, बशर्ते कि सिलेबस में वो दोनों टॉपिक सेम हैं, तो वो जो प्रश्न है वो लगातार रिपीट होते रहते हैं। तो सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड आरपीएससी के ये जो दोनों पाठ्यक्रम हैं, बहुत सारा सिलेबस इनमें सेम है, व्याकरण के बहुत सारे टॉपिक सिमिलर हैं। इसके अतिरिक्त साहित्य में वैदिक साहित्य हालांकि सेकंड ग्रेड में नहीं है, फर्स्ट ग्रेड में है। लौकिक साहित्य बहुत सारा सिमिलर है। इसके अतिरिक्त बहुत सारा जो टॉपिक हैं, बहुत सारे विषय एक जैसे हैं। तो ये प्रश्न पत्र फर्स्ट ग्रेड के लिए जितना उपयोगी है उतना ही सेकंड ग्रेड के लिए भी उपयोगी है, REET के लिए भी ये उपयोगी है। आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आपको ये आइडिया हो जाता है कि किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। और जब आप ये प्रश्न पत्र देखेंगे तो आपको पता चलेगा, अगर आप हमारे साथ पहले से जुड़े हुए हैं, आपने पहले वाले भी चारों प्रश्न पत्र देखे हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि देखिए किस तरीके से प्रश्न एक दूसरी परीक्षाओं में भी रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, लोप संज्ञा सूत्रम विद्यते, लोप संज्ञा का सूत्र है। अब देखिए इसमें विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाता है, इस तरीके के जो प्रश्न पूछे जाते हैं और इन्हीं में गलतियां होती हैं। ये कह रहे हैं कि लोप संज्ञा का विधान करने वाला सूत्र कौन सा है। पहले नंबर पर दिया गया है अदर्शनम लोपः, दूसरे पर दिया गया है तस्य लोपः, तीसरे पर हलंत्यम और चौथे पर तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम। तो इसमें तो आप समझ जाएंगे कि ये तो नहीं है। हलंत्यम में भी आपको लगेगा कि ये तो इत संज्ञा का विधान करने वाला सूत्र है, लेकिन इसमें भी आप कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि इत में भी लोप होता है। लेकिन वस्तुतः ये जो हलंत्यम है ये इत संज्ञा का विधान करता है, ये ये नहीं कहता कि लोप होगा, ये कहता है कि जो अंतिम हल है वो इत संज्ञक होते हैं। उसके बाद एक और सूत्र आता है तस्य लोपः, और उस इत संज्ञक का लोप हो जाता है, ऐसा ये विधान करता है तस्य लोपः। तो इनमें से ये जो अदर्शनम लोपः सूत्र है, प्रथम सूत्र, ये लोप संज्ञा का विधान करने वाला सूत्र है, अर्थात ये बताता है कि लोप क्या होता है, लोप किसका नाम है, लोप संज्ञा क्या होती है। तो ये कहता है कि अदर्शन हो जाना, होते हुए भी दिखाई ना देना, उसको लोप कहते हैं। तो लोप संज्ञा का विधान करने वाला सूत्र कौन सा है? तो ये है अदर्शनम लोपः, ऑप्शन नंबर एक। तस्य लोपः जो है वो इत संज्ञा का लोप करता है। जैसे देखिए, एक तो होता है गुण संज्ञा का विधान करने वाला सूत्र, ये बताने वाला कि गुण क्या होते हैं, और दूसरा होता है गुण संधि का विधान करने वाला सूत्र। तो इनमें हम कई बार अंतर करके डिटेल में पढ़ चुके हैं। तो उसी प्रकार से आप याद रखिए कि लोप संज्ञा का विधान करने वाला सूत्र है अदर्शनम लोपः, जबकि जो इत संज्ञक हैं, जिनका अन्य सूत्रों के द्वारा जिनकी इत संज्ञा हो गई है, उनमें जो लोप है वो तस्य लोपः सूत्र करता है। तो आपको ध्यान रखना है, लोप संज्ञा का विधान करने वाला सूत्र अदर्शनम लोपः है। दूसरा प्रश्न है परः सन्निकर्षः खालिस्तान किम? तो परः सन्निकर्षः संहिता। तीसरा प्रश्न है ऋतुरसाणाम मूर्धा, तो ऋतुरसाणाम का उच्चारण स्थान क्या होता है? ये होता है मूर्धा। उच्चारण यत्नः कति विधो अस्ति? तो ये यहाँ पर पूछ रहे हैं उच्चारण यत्न कितने प्रकार के होते हैं। तो ऑप्शंस अगर आप देखेंगे, अगर ये पूछता आभ्यंतर प्रयत्न कितने प्रकार के होते हैं, बाह्य यत्न, तो अलग अलग उत्तर होते हैं, लेकिन ये कॉमन प्रश्न पूछे हैं इन्होंने कि उच्चारण यत्न कितने प्रकार के होते हैं, तो वो हो जाएंगे दो, आभ्यंतर यत्न और बाह्य प्रयत्न। पांचवा प्रश्न है सुबन्तस्य तिङन्तस्य च संज्ञा भवति। ये प्रश्न हर प्रश्न पत्र में रिपीट हुआ है, जितने भी प्रश्न पत्र हमने आज तक देखे हैं। तो अगर अब भी आपका ये प्रश्न परीक्षा में गलत होता है तो आपका कुछ नहीं हो सकता, इसलिए आप प्रश्न पत्रों को बारीकी से देखिए, ये देखिए कि कौन-कौन से प्रश्न बार-बार पूछे जाते रहे हैं। तो सुबंत और तिगंत की क्या होती है? सुबंत और तिगंत की होती है पद संज्ञा। छठा प्रश्न है सुभा प्लस उक्ति इत्यस्य संधि पदम अस्ति। यहाँ पर संधि पद क्या होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा शुभोक्ति, इस प्रकार से। सातवां प्रश्न है द्वापि इत्यत्र संधि अस्ति, खाली स्थान रिक्त स्थाने संधि नाम शात। द्वापि में कौन सी संधि हुई है? तो द्वापि में हुई है अयादि संधि। तो यहाँ पर हो जाएगा द्वौ प्लस अपि द्वापि, औ के स्थान पर आव आदेश होकर यहाँ पर द्वापि पद बना है। आठवां प्रश्न है जगत शब्दस्य प्रथमा बहुवचने रूपम अस्ति। जगत शब्द का प्रथमा बहुवचन का रूप क्या बनता है? तो ये बनता है जगंती। नवा प्रश्न है ज्ञा धातो लटी उत्तम पुरुष बहुवचने, लट लकार उत्तम पुरुष और बहुवचन में क्या रूप बनेगा ज्ञा धातु का? तो ये हो जाएगा जानीमः।
दसवां प्रश्न है, एंगी पररूपम इति सूत्रस्य उचितम उदाहरणम अस्ति। एंगी पररूपम से जो पररूप संधि का विधान करता है, यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा उपौषधि, उप प्लस औषधि। तो यहाँ पर पररूप होकर औषधि ही रहेगा और पद बन जाएगा उपौषधि। ग्यारहवा प्रश्न है, स्तोश्चुनाश्चु इति सूत्रेण सब शब्द सिद्धि अस्ति। स्तोश्चुनाश्चु सूत्र के अनुसार कौन सा शब्द यहाँ पर बना है? तो ये हो जाएगा दुःशासनम, दुष प्लस शासनम दुःशासनम। बारहवा प्रश्न है, तत् प्लस टंकणम इत्यत्र संधि रूपम स्यात्। तत् प्लस टंकणम में क्या संधि रूप होगा? तो यहाँ पर ष्टुत्व होकर हो जाएगा तन टंकणम, इस प्रकार से। तेरहवा प्रश्न है, झलाम जशो अन्ते इति सूत्रस्य समीचीनम उदाहरणम अस्ति। झलाम जशो अन्ते सूत्र का समीचीन उदाहरण कौन सा है? तो यहाँ पर हो जाएगा आबंतः, आप प्लस अंतः आबंतः। इसमें प के स्थान पर तृतीय वर्ण ब हो जाता है, तो आप प्लस अंतः परे स्वर रहते, तो ये हो जाएगा आबंतः। चौदहवा प्रश्न है, वाघरी इति कृते उचितम सूत्रम अस्ति। वाघरी के लिए कौन सा उचित सूत्र है, किस सूत्र से यहाँ पर विधान हुआ है? तो यहाँ पर है झयो हो अन्यतरस्याम, ऑप्शन नंबर तीन। झयो हो अन्यतरस्याम से यहाँ पर हत्व होता है, जो ह है वाक प्लस हरि इस प्रकार का पद हो, होता है मूलतः। तो यहाँ पर पहले तो जशत्व होकर क के स्थान पर ग हो जाता है और ह के स्थान पर चतुर्थ वर्ण घ हो जाता है, तो यहाँ पर हो जाएगा झयो हो अन्य तरस्याम सूत्र से। पंद्रवा प्रश्न है, गमो ऋष्वादचि नमो नित्यम इति सूत्रेण किम कार्यं भवति। इस सूत्र से क्या कार्य होता है? तो इस सूत्र से होता है नमुट का आगम, ऑप्शन नंबर तीन। सोलहवा प्रश्न है, णवुल त्रिचौ प्रत्ययौ कस्मिन् अर्थे भवतः। णमुल और त्रिच त्रिच प्रत्यय किस अर्थ में होते हैं? तो ये होते हैं कर्ता अर्थ में, कर्तरी अर्थे। सत्रहवा प्रश्न है, शिवर प्लस वंद्यः इत्यत्र रकारम केन सूत्रेण उकारम स्यात्। ये जो प्रश्न है, इस प्रश्न से संबंधित जो सूत्र है उससे मतलब उस सूत्र का मैंने आपको एक प्रश्न पत्र में बताया भी था कि हशीचा जो सूत्र है बहुत इंपॉर्टेंट है विसर्ग संधि के अंतर्गत। इससे एक ना एक प्रश्न प्रत्येक प्रश्न पत्र में आपको देखने को मिलेगा। तो इस सूत्र को आप अच्छे से पढ़िए, अतुरोर प्लुतात् प्लुते को अच्छे से पढ़िए, क्योंकि इन दोनों से एक ना एक प्रश्न आपको अवश्य ही देखने को मिलेगा। तो शिवर प्लस वंद्य, इसमें र के स्थान पर उ आदेश कौन से सूत्र से होता है? तो वो हो जाएगा हशीच।
अठारहवां प्रश्न है, रोरी इति सूत्रेण किम कार्यं भवति? देखिए, रोरी भी इंपॉर्टेंट है, ड्रलोपे पूर्वस्य दीर्घो अण भी इंपॉर्टेंट है। तो विसर्ग संधि में आपको ये, वैसे तो विसर्ग संधि में ज़्यादा सूत्र है नहीं, पाँच सात ही सूत्र हैं, सभी को अच्छे से पढ़िए, लेकिन उनमें भी रोरी, ड्रलोपे पूर्वस्य दीर्घो अण, हशी च अतोरोर प्लुतात्पुते, ये जो चार हैं इनको बहुत अच्छे से पढ़िए क्योंकि इनमें से लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं। रोरी सूत्र क्या करता है, क्या विधान होता है रोरी से? तो रेफस्य रेपे परे लोपः, रेफ का रेफ परे रहते लोप हो जाता है, अर्थात पहले भी र हो बाद में भी र हो, तो जो पूर्व वाला र है उसका लोप करने का कार्य रोरी सूत्र के द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। उन्नीसवां प्रश्न है, कौ सत संज्ञौ भवतः। ये प्रश्न पहले भी रिपीट हुआ है। तो कौन से प्रत्यय की सत संज्ञा होती है? प्रत्यय पढ़ते हुए हमने विस्तृत रूप से बात की थी। संस्कृत व्याकरण नामक प्लेलिस्ट से आपको वीडियो मिलेगा जिसमें हमने डिटेल से प्रत्ययों को पढ़ा है। तो क्षत्रिय और शानत जो प्रत्यय हैं इनकी सत संज्ञा होती है, ये सत्संज्ञक कहे जाते हैं। बीसवां प्रश्न है, ददानः इत्यत्र कः प्रत्ययः? ददानः में कौन सा प्रत्यय है? तो ददानः में है शानच प्रत्यय। अगला प्रश्न है, तवास्मि गीतरागेण हारिणा प्रसभं हृतः एष राजेव दुष्यन्तः शारंगेणातिरं हसः। उपर्युक्त पद्ये छन्दः स्यात्। इस पद्य में पद्य में कौन सा छंद है? तो इसमें हो जाएगा अनुष्टुप छंद। अगला प्रश्न है, शाद खाली स्थान यदि तौ जगौ गह इत्यत्र रिक्त स्थाने किम स्यात्? तो क्या हो जाएगा? शादी इंद्र वज्रा यदि तौ जगौ गह, तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। तेईसवां प्रश्न है, मंदाक्रांता छंद सी यति व्यवस्था स्यात्। मंदाक्रांता छंद में यति व्यवस्था क्या होती है? तो इसमें हो जाएगा चार, छह और सात। चौबीसवां प्रश्न है, रसई रुद्रैश छिन्ना यमन सबलागः शिखरिणी। ये प्रश्न भी मंदाक्रांता से संबंधित, शिखरिणी से संबंधित लगातार रिपीट होते रहे हैं। तो छंदों के सभी के आपको लक्षण याद होने चाहिए। इनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण उदाहरण हैं जो बार बार पूछे जाते हैं वो भी अगर आप याद रखें तो अच्छा होगा, नहीं तो आप उदाहरण तो वर्ण वर्ण देखकर या गण व्यवस्था देखकर फिर भी पता लगा सकते हैं, लेकिन छंद से संबंधित जो लक्षण है वो आपको अच्छे से याद होने चाहिए। तो ये कौन सा छंद हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा यमन सबलागः। शिखरणी छंद में यण व्यवस्था होती है, गण व्यवस्था होती है, यमन सबलागः।
पच्चीसवां प्रश्न है, चतुर्भि यगणै कस्य छंदसः निर्मिति भवति? चारों यगण कौन से छंद में होते हैं? तो भुजंग प्रयातम चतुर्भि यकारई, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। छब्बीसवां प्रश्न है, वंदे ताम रस भारतीम सुरनुताम श्रीराज राजेश्वरीम चरणे अस्मिन् कतम कतमम छंदः वर्तते? कौन सा छंद है इसमें? तो इसमें है शार्दुल विक्रीडित छंद। सत्ताईसवां प्रश्न है, द्वादश वर्णात्मकम नभौ भरौ इति गण व्यवस्थात्मकम छंदः शात्। नभौ भरौ किसमें होती है गण व्यवस्था? तो द्रुत विलंबितम आह नभौ भरौ, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अट्ठाईसवां प्रश्न है, मार्गे पदानि खालिस्तान ते विषमी भवन्ति। ये प्रश्न जो हम प्रश्न पत्र हल कर चुके हैं उनमें जो का त्यों रिपीट हुआ है, तो क्या होगा यहाँ पर? यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर चार, खलु, मार्गे पदानि खलु ते विषमी भवन्ति। अगला प्रश्न है, विघ्नैः खालिस्तान अपि प्रतिहन्यमानः प्रारब्धम उत्तम गुणान परित्यज्यन्ति समुचित अव्ययेन रिक्त स्थानं पूरयत। कौन सा यहाँ पर हो जाएगा? तो यहाँ पर हो जाएगा पुनः पुनः, विघ्नैः पुनः पुनः अपि प्रतिहन्यमाना प्रारब्धम उत्तम गुणान परित्यज्यन्ति। ये जो प्रश्न है ये पहले भी हमने जो प्रश्न पत्र किए हैं सेकंड ग्रेड के उनमें रिपीट हुआ है, ये वाला प्रश्न पत्र भी, ये वाला प्रश्न भी रिपीट हुआ है। तो देखिए आपस में first grade सेकंड ग्रेड में ये प्रश्न लगातार रिपीट होते रहते हैं, तो अगर आपने पहले के प्रश्न पत्र आप देखेंगे तो आपके लिए बहुत उपयोगी होंगे। और इसीलिए मैं चैनल पर सभी भर्ती परीक्षाओं से संबंधित पहले के प्रश्न पत्र लेकर आ रही हूँ। धीरे धीरे हम सभी प्रश्न पत्रों को देखेंगे, तो आप एक भी वीडियो जो है उसको मिस मत कीजिए, पूरा वीडियो देखिए जिससे आपको पता लगे कि किस किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। तीसवा प्रश्न है, खालिस्तान कंथा खालिस्तान पंथा खालिस्तान पर्वत लंघनम खालिस्तान विद्या खालिस्तान वित्तम पंच एतानि खालिस्तान। उपर्युक्त पद्ये एकेव अव्ययेन सर्वाणि रिक्त स्थानी पूर्णीयानि। एक ही अव्यय से यहाँ पर सारे रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, तो वो कौन सा अव्यय हो जाएगा? वो हो जाएगा शनई। इकतीसवां प्रश्न है, प्रधानमंत्री महोदया खालिस्तान अत्र आगमिष्यति। ऐसा लग रहा है किसी एक प्रश्न पत्र से उठाकर सारे अव्यय के प्रश्न इस प्रश्न पत्र में रख दिए गए हैं, तो आपको याद आ गया होगा। यहाँ पर मैंने आपको बताया भी था भविष्यतकालिक की क्रिया है, तो उसके अनुसार यहाँ पर क्या हो जाएगा? श्वः, ऑप्शन नंबर दो। बत्तीसवां प्रश्न है, खालिस्तान वैषम्यम लोक व्यवहारस्य इत्यत्र रिक्त स्थानं पूरयन्तु। क्या होगा यहाँ पर? यहाँ पर हो जाएगा धिक वैषम्यम लोक व्यवहारस्य। सारे अव्यय से संबंधित प्रश्न पहले के प्रश्न पत्रों से लिए गए हैं, तो इसलिए आपको ध्यान से प्रश्न पत्रों को देखना है। अगला प्रश्न है, कस्मिन् छंदसि यगण द्वयं विद्यते। किस छंद में दो यगण होते हैं? तो ये हो जाएगा मालिनी छंद। चौंतीसवां प्रश्न है, एषु अव्यय पदम अस्ति, इनमें से अव्यय पद कौन सा है? तो ते वाक चेतः तूष्णीम, तो अव्यय पद क्या हो जाएगा यहाँ पर? तूष्णीम। पैंतीसवां प्रश्न है, हरि शब्दस्य षष्ठी बहुवचनम अस्ति। हरि शब्द का षष्ठी बहुवचन का रूप क्या बनता है? तो ये बनता है हरिणाम। छत्तीसवां प्रश्न है, सख्यु इति शब्द रूपम अस्ति। सख्यु जो है ये किसका शब्द रूप है? ये प्रश्न पहले भी रिपीट हुआ है, तो किसका है ये? पंचमी षष्ठी एक वचन का रूप हो जाता है सखी का सख्यु। सैंतीसवां प्रश्न है, अधो अधो अंकितानां युग्मानां समीचीनां तालिका चिनुत। तो यहाँ पर पद दिए गए हैं, उनमें वचन और विभक्ति देखनी है और इनको मैच करना है। तो पितरोह जो है ये हो जाएगा षष्ठी सप्तमी का द्विवचन, भूभृता हो जाएगा तृतीया का एक वचन, गुरु जो शब्द है ये हो जाएगा द्वितीया का एक वचन और महंतः ये हो जाएगा प्रथमा का बहुवचन। तो इसमें हो जाएंगे चार एक दो तीन, चार एक दो तीन किसमें है? ऑप्शन नंबर एक। अड़तीसवां प्रश्न है, धेनु शब्दस्य पंचमी एक वचनै वैकल्पिक रूपे स्तः। धेनु शब्द का पंचमी एक वचन में कौन कौन से वैकल्पिक रूप होते हैं? तो पंचमी में हो जाएंगे धेन्वः धेनुः, ऑप्शन नंबर चार। अगला प्रश्न है, अस्मद शब्दस्य सर्वनाम्नः मह्यम मे इति रूपे स्तः। मह्यम और मे ये कौन से होते हैं, किस विभक्ति में होते हैं? तो ये होते हैं चतुर्थी एक वचन में, ऑप्शन नंबर एक। चालीसवां प्रश्न है, वधु शब्दस्य प्रथमा एक वचन वचनम द्वितीया बहुवचनम रूपम। तो वधु शब्द का प्रथमा एक वचन में और द्वितीया बहुवचन में क्या रूप बनता है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, वधु। इकतालीसवां प्रश्न है, सर्व इति सर्वनाम्नः पंचमी एक वचनम रूपम अस्ति। पंचमी एक वचन का रूप क्या बनेगा? तो ये हो जाएगा सर्वस्मात्, ऑप्शन नंबर दो। बयालीसवां प्रश्न है, इदम इति सर्वनाम्नः स्त्रीलिंगे चतुर्थी पंचमी बहुवचनम रूपम अस्ति। इदम स्त्रीलिंग में चतुर्थी पंचमी में बहुवचन का रूप क्या बनेगा? तो ये हो जाएगा आभ्यः। अगला प्रश्न है, पा धातु विधिलिंग लकारे मध्यम पुरुष द्विवचन रूपम अस्ति। पा धातु का विधिलिंग लकार का मध्यम पुरुष और द्विवचन का रूप क्या बनता है? तो ये बनेगा पीबेतम। चौवालीसवां प्रश्न है, अस धातोल रिटि उत्तम पुरुषे बहुवचनम रूपम अस्ति। अस धातु रिट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन का रूप क्या होगा? तो ये हो जाएगा भविष्यामः। पैंतालीसवां प्रश्न है, अघनन इति रूप धातु रूपे मूल धातु अस्ति। तो अघनन में मूल धातु कौन सी है? इसमें है हन धातु।
छियालीसवां प्रश्न है, मुद धातु विधिलिंगी मध्यम पुरुषे बहुवचने रूपम अस्ति। मुद धातु का विधिलिंग मध्यम पुरुष और बहुवचन का रूप क्या होगा? इसमें सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, मोदेध्वम। सैतालीसवां प्रश्न है, अलभता इति शब्द रूपम अस्ति। अलभता किसका शब्द रूप है? तो अलभता हो जाएगा लंग लकार मध्यम पुरुष एक वचन का पद। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अड़तालीसवां प्रश्न है, क्री धातु आत्मने पदे लोटी उत्तम पुरुष एक वचनम अस्ति। क्री धातु आत्मने पद में लोट लकार उत्तम पुरुष एक वचन का रूप क्या बनेगा? तो यहाँ पर कोई भी उपयुक्त उत्तर न होने के कारण ये प्रश्न आरपीएससी के द्वारा डिलीट कर दिया गया है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उनचासवां प्रश्न है, अधो अंकितानाम युग्मानाम समीचीनाम तालिकाम चिनुत। यहाँ पर कुछ पद दिए गए हैं, उनमें जो प्रत्यय हैं उनके साथ उनको मिलाना है। तो दुग्धवान में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? दुग्धवान में हो जाएगा क्तवतु प्रत्यय। संपच्य में उपसर्ग है और अंत में यह दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा ल्यप प्रत्यय। भोक्तुम में हो जाएगा तुमुन प्रत्यय और लभनम में हो जाएगा ल्युट। तो क्या हो जाएगा? चार एक दो तीन। तो चार एक दो तीन है ऑप्शन नंबर तीन। पचासवां प्रश्न है, वस धातु कृत प्रत्ययन रूपम भवति। वस धातु से कृत प्रत्यय करके क्या रूप बनता है? तो वस धातु में संप्रसारण होकर और रूप बनता है उचितः, ऑप्शन नंबर तीन। इक्यावनवा प्रश्न है, चयनीयः इति शब्दे चिय धातुः कस्य प्रत्ययस्य विधानम् अस्ति। तो चयनीय में तो आप स्पष्ट बता सकते हैं कौन सा प्रत्यय हुआ है, अनियर प्रत्यय। बावनवा प्रश्न है, भज भज धातुः क्तिन प्रत्यय कृते रूपम भवति। क्तिन प्रत्यय करके भज धातु से क्या रूप बनता है? तो यहाँ पर हो जाएगा भज धातु से बनेगा भक्ति, ऑप्शन नंबर तीन। तिरपनवा प्रश्न है, उष्णभोजी इति रूपे उष्ण उष्णयूर्वकस्य भुज धातु उष्ण पूर्वकस्य उष्ण पूर्व में भुज धातु से कस्य प्रत्ययस्य विधानम स्यात्, किस प्रत्यय का विधान हुआ है? तो कौन सा प्रत्यय लगा है उष्ण भोजी में? तो यहाँ पर हो जाएगा णिनि प्रत्यय। अगला प्रश्न है, लघिमा इति रूपे लघु शब्दात् कस्य प्रत्ययस्य विधानम अस्ति। लघिमा में लघु शब्द से कौन से प्रत्यय का विधान किया गया है? तो इसमें हो जाएगा इमनिच प्रत्यय। पचपनवा प्रश्न है, गरुत प्लस मतुप इति कृते कस्य शब्दस्य सिद्धि भवति। क्या शब्द बनेगा गरुत में मतुप होकर? तो यहाँ पर हो जाएगा गरुत्मान, ऑप्शन नंबर चार। छप्पनवा प्रश्न है, दिशि मंदायते तेजो दक्षिणश्याम रवेरपि तस्यामेव रघो पांड्या प्रतापम न विषेहिरे, अत्र को अलंकारः। ये प्रश्न बार बार रिपीट होता रहा है। अब तक हमने चार प्रश्न पत्र किए हैं, उनमें से दो में ये था, तीसरे इसमें ये रिपीट हुआ है। तो जहाँ पर उपमेय की अधिकता बताई जाए उपमान से, जहाँ पर जिसकी तुलना की जा रही है, अर्थात मुख को चंद्रमा से श्रेष्ठ बताया जाए, इस प्रकार का वर्णन हो, जहाँ पर उल्टा हो, मुख ज़्यादा श्रेष्ठ है चंद्रमा से तो उल्टा हो जाता है व्यतिरेक। तो कौन सा अलंकार है यहाँ पर? यहाँ पर है व्यतिरेक अलंकार, ऑप्शन नंबर दो। अगला प्रश्न है, तदेशा भवतः कांता त्यज वेनाम ग्रहाण वा उपपन्ना ही दारुषे प्रभुता सर्वतोमुखी, श्लोके अस्मिन् को अलंकारः? कौन सा अलंकार है? तो ये प्रश्न पहले भी रिपीट हुआ है, इसमें है अर्थांतरन्यास अलंकार। अट्ठावनवा प्रश्न है, नव पलाश पलाश वनम पुरः स्फुट पराग परागत पंकजम, कौन सा अलंकार है? देखते ही आप पहचान गए होंगे, इसमें है यमक अलंकार। अगला प्रश्न है, प्रस्फुटम सुंदरम साम्यम उपमा इति अभिधीयते, तो कस्मिन् अलंकारे भवति? उपमायाम, ऑप्शन नंबर चार। साठवां प्रश्न है, साम्यात अतस्मिन् तद बुद्धि भ्रांतिमान प्रतिभोत्थित, जो जैसा नहीं है कवि प्रतिभा के द्वारा उसमें वैसी बुद्धि उत्पन्न कर देना, ये कौन सा होता है? ये होता है भ्रांतिमान अलंकार। तो भ्रांतिमान अलंकार अलंकारों में बहुत महत्वपूर्ण है। इससे संबंधित वीडियोस चैनल पर हैं, तो आप भ्रांतिमान को, संदेह को अच्छे से पढ़िए। अच्छे से हमने अंतर करके पूरा डिटेल में इनको पढ़ा है। अलंकार नामक प्लेलिस्ट से आप इनको पढ़ सकते हैं। चूँकि जो भ्रांतिमान है इससे संबंधित प्रश्न बार बार पूछे जाते रहे हैं, तो आप इस अलंकार को अच्छे से पढ़िए। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। इकसठवां प्रश्न है, निषेध रहिते उपमेये यत्र उपमानस्य अभेदारोपो भवति तत्र अलंकारो अस्ति। निषेध रहित उपमेय में जहाँ उपमान का अभेद आरोप होता है वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है? तो वहाँ पर जहाँ पर अभेद आरोपित कर दिया जाए वहाँ पर होता है रूपक अलंकार। बासठवां प्रश्न है, अव्ययी भाव समासे प्रायेण कस्य पदस्य प्राधान्यम। अव्ययी भाव समास में कौन से पद के अर्थ की प्रधानता होती है? तो इसमें पूर्व पद के अर्थ की प्रधानता होती है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। तिरसठवां प्रश्न है, समानाधिकरणः तत्पुरुषः किं व्यपदिश्यते? तो समानाधिकरणः तत्पुरुषः कर्मधारयः, तो यहाँ पर हो जाएगा कर्मधारय समास। चौसठवां प्रश्न है, अनेकम अन्य पदार्थे इति सूत्रेण समासो भवति। अन्य पद के अर्थ की प्रधानता होने पर जब अनेक पदों का समास होता है, इस सूत्र से कौन से समास का विधान किया जाता है? तो इससे किया जाता है बहुव्रीहि समास का। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। पैंसठवां प्रश्न है, कृष्णाश्रितः इत्यत्र समासः स्यात्, कौन सा समास है? तो द्वितीयांत का श्रित पद के साथ समास होता है द्वितीय तत्पुरुष में, तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, तत्पुरुष समास।
अगला प्रश्न है, शक्तिम अंतिक्रम्य इत्यस्य विग्रहस्य समस्त पदम स्यात्। क्या समस्त पद होगा? तो शक्तिम अंतिक्रम्य में यहाँ पर हो जाएगा यथाशक्ति, ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न है, हस्त्य अश्वम इत्यस्य विग्रहो अस्ति। इसका क्या विग्रह होगा? तो इसका हो जाएगा हस्तिनश्च अश्वाश्च एतानां समाहारः, ऑप्शन नंबर चार। अड़सठवां प्रश्न है, दंपत्ति पुत्रम अभाषत इति वाक्यम शुद्धम करणीयम। इस वाक्य को शुद्ध करना है। दंपत्ति जो पद है ये द्विवचन का है, तो यहाँ पर द्विवचन का पद होकर पद बनेगा दंपत्ति पुत्रम अभाषेताम। ऑप्शन नंबर तीन इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, विद्यालय के चारों ओर बगीचा है। तो विद्यालय के चारों ओर बगीचा का संस्कृत अनुवाद क्या होगा? विद्यालयम परितः उद्यानम अस्ति, ऑप्शन नंबर एक। सत्तरवां प्रश्न है, भगवद गीता में कर्म सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है। संस्कृतानुवादः करणीयः। क्या इसका संस्कृत अनुवाद होगा? तो भगवद गीतायां कर्म सिद्धान्तस्य प्रतिपादनं कृतम् अस्ति, किया गया है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अगला प्रश्न है, एतेषु शुद्धम वाक्यम किम? इनमें से शुद्ध वाक्य कौन सा है? वामनः बलिम वसुधाम याचते, तो यहाँ पर यही शुद्ध हो जाएगा क्योंकि जो याच धातु है द्विकर्मक धातु है, तो अकथितम च सूत्र से जो अपादान आदि से अविवक्षित होते हैं उसकी भी कर्म संज्ञा होकर उसमें भी द्वितीया हो जाती है, तो यहाँ पर ये सही हो जाएगा वामनः बलिम वसुधाम याचते। बहत्तरवा प्रश्न है, सैनिक देश की से रक्षा करते हैं इत्यस्य शुद्ध संस्कृतानुवादो अस्ति। इसका शुद्ध संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो सैनिकाः देशम रक्षन्ति, ये इसका शुद्ध हो जाएगा अनुवाद, तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न है, हम नेत्रों से देखते हैं इत्यस्य संस्कृत भाषायाम अनुवादो अस्ति। इसका संस्कृत भाषा में अनुवाद क्या होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा वयम नेत्राभ्याम पश्यामः, क्योंकि दो नेत्रों से देखते हैं तो उपयुक्त जो होगा वो हो जाएगा वयम नेत्राभ्याम पश्यामः। अगला प्रश्न है, पक्षी वृक्षों से उड़कर आकाश में जाते हैं इत्यस्य संस्कृत भाषायाम अनुवादो अस्ति। संस्कृत भाषा में क्या अनुवाद होगा यहाँ पर? तो यहाँ पर होगा, अब अलग होते हैं तो इसमें अपादान हो जाएगा तो पंचमी का पद प्रयुक्त होगा, और वृक्षों से है तो पंचमी बहुवचन होगा, तो यहाँ पर होगा खगा वृक्षेभ्य वृक्षेभ्यः उड्डीय आकाशम गच्छन्ति। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही होगा। पिचहत्तरवा प्रश्न है, किस लिए वह जाता है इत्यस्य वाक्यस्य संस्कृत अनुवादो अस्ति। इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा कस्य हेतुः स गच्छति। हेतु में षष्ठी विभक्ति प्रयुक्त होती है, जहाँ पर सर्वनाम पद प्रयुक्त हो तो सर्वनाम में और हेतु में तो दोनों में षष्ठी का प्रयोग किया जाता है। इससे संबंधित डिटेल में हमने कारक प्रकरण के अंतर्गत पढ़ा है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो इसका शुद्ध अनुवाद जो होगा वो होगा कस्य हेतु स गच्छति। छिहत्तरवां प्रश्न है, देवदत्त राम का सौ रुपये का ऋणी है। तो यहाँ पर संस्कृत अनुवाद करना है तो जो देवदत्त है वो ऋणी है राम का, तो यहाँ पर उत्तर उत्तम ऋण कौन हो जाएगा? ऋण किसने दिया है? राम ने। तो क्या हो जाएगा इसका सही? यहाँ पर हो जाएगा देवदत्तः रामाय शतम धारयति। ध्री जो है धारु धारण करने वाली धातु, उसके योग में जो उत्तम ऋण होता है उसमें चतुर्थी का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन सही होगा, देवदत्तः रामाय शतम धारयति। अगला प्रश्न है, स्वप्नवासवदत्तम इति नाटकस्य नायकः को अस्ति? स्वप्नवासवदत्तम नाटक का नायक कौन है? तो इसके नायक हैं उदयन, ऑप्शन नंबर तीन। अठहत्तरवां प्रश्न है, शुकनाशोपदेशः कस्मिन् काव्ये सन्निविष्टो अस्ति? शुकनाशोपदेश किस काव्य में सन्निविष्ट है? किस काव्य के अंतर, किस काव्य का ही भाग है शुकनाशोपदेश? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, कादम्बरी कथा काव्य। अगला प्रश्न है, अति स्नेह पाप शंकी इति सूक्ति कुत्र उक्ता? ये सूक्ति कहाँ पर कही गई है? तो ये कही गई है अभिज्ञान शाकुंतल में, अभिज्ञान शाकुंतले। अस्सीवा प्रश्न है, अहो दुरंता बलवत विरोधिता, बलवत विरोधिता इति सूक्ति केन उक्ता? ये सूक्ति किसके द्वारा कही गई है? तो किरातार्जुनीयम का प्रथम सर्ग फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस में विशेषतः सम्मिलित है, वहां पर वनेचर के द्वारा ये उक्ति कही गई है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। इक्यासीवा प्रश्न है, क्रोधात भवति सम्मोह, सम्मोहात् स्मृति विभ्रमः, स्मृति भ्रंशाद बुद्धिनाशो, बुद्धिनाशाद क्या हो जाएगा? प्रणश्यति। तो ऑप्शन नंबर दो। गीता का अध्ययन जब हमने किया था तो मैंने आपको बताया था दो पद्य हैं इनसे संबंधित, क्रोधात भवति सम्मोह, कामात क्रोध, इस प्रकार दो पद्य हैं जिनमें कि श्रृंखला का वर्णन किया गया है कि किससे क्या उत्पन्न होता है, किससे क्या उत्पन्न होता है। तो आपको इन दोनों पद्यों को अच्छे से याद करना है, क्योंकि इन दोनों पद्यों में से एक ना एक प्रश्न अवश्य ही हर प्रश्न पत्र में आ रहा है जहाँ पर गीता सम्मिलित है। तो इसलिए आप गीता से संबंधित वीडियो देखिए जो कि आपको RPSC 2nd Grade नामक प्लेलिस्ट में मिलेगा। हालांकि वो सेकंड ग्रेड की प्लेलिस्ट में है, लेकिन हमने वहाँ पर गीता के द्वितीय अध्याय का परीक्षा की दृष्टि से विस्तृत अध्ययन किया है, तो आप वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं।
चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बयासीवा प्रश्न है, कथम भीष्मम अहम संख्ये द्रोणम च मधुसूदन इति केन उक्तम, ये किसके द्वारा कहा गया? तो ये कहा गया अर्जुन के द्वारा। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। तिरासीवा प्रश्न है, विंशतिः सर्गात्मकम महाकाव्यम विद्यते, बीस सर्गों वाला महाकाव्य कौन सा है? तो बीस सर्गों वाला महाकाव्य है शिशुपाल वधम। चौरासीवा प्रश्न है, खल सज्जनानां मैत्री कीदृशी भवति, खल सज्जनों की मैत्री किस प्रकार की होती है? तो ये होती है छायेव, छाया के समान। इस विषय का भी हमने विस्तृत रूप से अध्ययन किया है। तो ये पंक्ति कहाँ पर उद्धृत है, अगर आप हमारे साथ अच्छे से पढ़ रहे हैं तो आपको पता होगा, अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके अवश्य बताइएगा ये पंक्ति कहाँ से ली गई है। खल सज्जनानां मैत्री छायेव भवति। पिचासीवा प्रश्न है, कस्य यौवराज्याभिषेक समये शुकनाशेन उपदेशः प्रदत्तः, किसके युवराज के अभिषेक के समय, किसके युवराजाभिषेक के समय शुकनास के द्वारा उपदेश प्रदान किया गया? तो किसके, किसका युवराज पद पर अभिषेक हो रहा था? चंद्रापीड़ का। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला प्रश्न है, सहस्त्र शीर्षा पुरुषः सहस्त्राक्षः सहस्त्रपात स भूमिं विश्वतो वृत्वा अत्यतिष्ठत् रिक्त स्थान पूर्तिम कुरुत। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? दशांगुलम। पुरुष सूक्त के विषय में हमने पूरा मंत्रशः अध्ययन किया है, प्रत्येक मंत्र का एक एक पद का अर्थ देखते हुए अध्ययन किया है। तो वहां पर हमने पढ़ा था कि जो पुरुष है वो दस अंगुलियों से बढ़कर इस संसार में व्याप्त है, सहस्त्र शीर्षों वाला है, सहस्त्र आंखों वाला है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अगला प्रश्न है, होतारम रत्नधातमम इति विशेषण द्वयम अस्ति, ये दोनों किसके विशेषण हैं? तो होतारम और रत्नधातमम ये कहा गया है अग्नि के लिए। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अट्ठासीवा प्रश्न है, विष्णु सूक्तस्य ऋषि को अस्ति, विष्णु सूक्त के ऋषि कौन है? तो विष्णु सूक्त के ऋषि हैं दीर्घतमा। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न है, सुनः शेपः कस्य सूक्तस्य ऋषि, सुनः शेप किस सूक्त के ऋषि हैं? तो शुनः शेप हैं वरुण सूक्त के ऋषि। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। नब्बेवा प्रश्न है, ब्राह्मणों अस्य मुखम आसीद बाहु राजन्यः कृतः इति रूपेण कः देवः स्तुतः, किस देव की स्तुति की गई है? तो पुरुष की जो मुख है उससे ब्राह्मणों की स्तुति हुई है, इस प्रकार का वर्णन है, सृष्टि प्रक्रिया का वर्णन है पुरुष सूक्त के अंतर्गत। तो इसमें किस देव की स्तुति है? पुरुष की। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक।
अगला प्रश्न है, खाली स्थान वेद नाम ध्येयम इति रिक्त स्थान पूर्णम कुरुत। तो क्या है यहाँ पर? मंत्र ब्राह्मणों वेद नाम ध्येयम, ऑप्शन नंबर चार। बानवेवा प्रश्न है, एतेषु नाट्येषु भवभूति विरच विरचितं नास्ति। इन नाट्यों में से कौन सा भवभूति के द्वारा रचित नहीं है? तो उत्तर रामचरितम भवभूति ने लिखा है, मालती माधवम लिखा है, महावीर चरितम लिखा है, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, अविमारकम। तिरानवेवा प्रश्न है, भीष्मस्य पितुर्नाम किम आसीत्? भीष्म के पिता का क्या नाम था? तो भीष्म के पिता का नाम था शांतनु। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। चौरानवेवा प्रश्न है, महाभारते कर्णस्य उत्पत्ति कस्य देवस्य अंशेन वर्णिता? महाभारत में कर्ण की उत्पत्ति किस देव के अंश से वर्णित की गई है? तो ये की गई, ये कहाँ, किस देव के अंश माने जाते हैं? इनको सूर्यपुत्र भी कहा जाता है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, सूर्यस्य। पिचानवेवा प्रश्न है, याज्ञवल्क्य स्मृति अनुसारेण अन्नप्राशन संस्कारः कस्मिन् मासे क्रियते? यागल, याज्ञवल्क्य स्मृति के अनुसार अन्नप्राशन संस्कार कौन से मास में किया जाता है? तो याज्ञवल्क्य स्मृति के अनुसार छठे मास में अन्नप्राशन संस्कार किया जाता है। या याज्ञवल्क्य स्मृति का अध्ययन अभी तक हमने नहीं किया है। फर्स्ट ग्रेड से संबंधित धीरे धीरे वीडियोस हम चैनल पर लेकर आ रहे हैं। जल्दी ही हम याज्ञवल्क्य स्मृति का आचारा अध्याय भी पढ़ेंगे। इसके अतिरिक्त वैदिक साहित्य का भी संक्षिप्त अध्ययन अध्ययन हम एक बार करेंगे। जो अलंकार शास्त्र से संबंधित ग्रंथ हैं उनका अध्ययन भी हम करेंगे। तो शीघ्र ही इनसे संबंधित वीडियोस भी चैनल पर आने वाले हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। छियानवेवा प्रश्न है, रामायणम कस्मिन् छंदसी निबद्धम? रामायण कौन से छंद में निबद्ध है? तो रामायण है अनुष्टुप छंदसी, अनुष्टुप छंद में। सत्तानवेवा प्रश्न है, अस्त्युत्तरस्यां दिशि देवात्मा हिमालयो नाम नगाधिराजः मंगलाचरणम इदं कस्य महाकाव्यम अस्ति? कौन से मंगल, कौन से महाकाव्य का ये मंगलाचरण है? तो ये है कुमार संभवम का। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अट्ठानवेवा प्रश्न है, बृहत्त्रय्यां कस्य काव्यस्य गणना नास्ति? बृहत्त्रयी में किसकी गणना नहीं की जाती? तो रघुवंश की गणना बृहत्त्रयी में नहीं की जाती। किरातार्जुनीयम, शिशुपाल वध और नैषधीय चरितम ये तो आते हैं बृहत्त्रयी के अंतर्गत। जो रघुवंश है ये लघुत्रयी में वर्णित है। तो लघुत्रयी में भी तीन है, रघुवंश और इसके अतिरिक्त और दो कौन से काव्य हैं उनको आप कमेंट करके बताइएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निन्यानवेवा प्रश्न है, यम नचिकेत संवादः समुप समुपनिबद्धो अस्ति। यम नचिकेता का संवाद कौन से उपनिषद में वर्णित है? तो ये है कठोपनिषदि, कठोपनिषद में। सोवा प्रश्न है, पूर्वार्चिक उत्तरार्चिकश्चेति भागद्वये विभक विभक्तो अस्ति। पूर्वार्चिक और उत्तरार्चिक इन दो भागों में किसको विभाजित किया गया है? तो वो हो जाएगा सामवेद को।
अगला प्रश्न है, अविद्या मृत्युम तीर्थवा विद्या अमृतम अश्नुते इति वचनम उपनिबद्धम अस्ति। ये वचन कहाँ पर उपनिबद्ध है, कहाँ से लिया गया है, कौन सी उपनिषद में वर्णित है? तो इस उपनिषद का हम अध्ययन कर चुके हैं, पहले ही वीडियो इसका अपलोडेड है। तो अगर आपने ये वीडियो देखा होगा तो आपको निश्चित रूप से पता होगा कौन से उपनिषद में ये है। ये है ईशोपनिषद में। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। एक सौ दोवा प्रश्न है, दशकुमार चरितम कस्य रचना अस्ति? दशकुमार चरित किसकी रचना है? तो दशकुमार चरित है दंडी की रचना। अगला प्रश्न है, मेघदूतम इति काव्यम कस्मिन् छंदसि निबद्धम? मेघदूत काव्य किस छंद में निबद्ध है? तो यहाँ पर हो जाएगा मंदाक्रांता। अगला प्रश्न है, मृच्छकटिकस्य नायिका अस्ति। मृच्छकटिकम की नायिका कौन है? तो गणिका वसंत सेना इसकी नायिका है। अगला प्रश्न है, दमयंती स्वयंवर वर्णनम कस्मिन् महाकाव्ये वर्तते? दमयंती के स्वयंवर का वर्णन कौन से महाकाव्य में है? तो ये हो जाएगा नैषधीय चरिते। अगला प्रश्न है, भाषस्य नाटक संग्रहेषु उरुभंगम मध्यम व्यायोग पंचरात्रम इति नाटकानां कथास्रोतं किम् अस्ति? इन तीनों का कथा स्रोत कहाँ क्या है, कहाँ से इनकी कथा ली गई है? तो ये है महाभारतम, महाभारत से। एक सौ सातवां प्रश्न है, वज्रादपि कठोराणि मृदूनि कुसुमादपि लोकोत्तराणां चेतांसि को हि विज्ञातुम अर्हसि इति पद्यं कस्मात् नाटकात् गृहीतम्? ये पद्य कौन से नाटक से लिया गया है? तो इसके विषय में हम पढ़ चुके हैं, भवभूति के नाटक उत्तर रामचरितम से ये पद्य लिया गया है। अगला प्रश्न है, अधोंकितानां युग्मानां समीचीनां तालिकां चिनुत। तो कुछ काव्य दिए गए हैं और उनके काव्यकार दिए गए हैं, रचनाकार दिए गए हैं। तो विक्रमोर्वशीयम किसके द्वारा लिखी गई है? कालिदास के द्वारा। मुद्रा राक्षस के रचयिता हैं विशाखदत्त, स्वप्नवासवदत्तम है भास के द्वारा रचित और मृच्छकटिकम के हैं शूद्रक। तो क्या हो जाएगा? चार एक दो तीन। तो यहाँ पर होगा चार एक दो तीन, ऑप्शन नंबर चार। अगला प्रश्न है, जगत सर्वम कच्छ कस्य उच्छिष्टम कथितम। ये प्रश्न पहले भी रिपीट हो चुका है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? बाणस्य, बाणोच्छिष्टम जगत सर्वम, ये पंक्ति प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, शिवराज विजय गद्य काव्यस्य विभाजनम अस्ति। शिवराज विजय जो गद्य काव्य श्री अंबिका दत्त व्यास के द्वारा लिखा गया है उसका विभाजन किसमें किया गया है? तो उसका विभाजन किया गया है निश्वासों के अंतर्गत। इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक।
एक सौ ग्यारहवां प्रश्न है, खाली स्थान लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा। तो क्या हो जाएगा? प्रातिपदिकार्थ लिंग वचन परिमाण मात्रे प्रथमा। एक सौ बारहवां प्रश्न है, हरिम भजति इति अत्र हरि शब्दस्य केन सूत्रेण कर्म संज्ञा शात। यहाँ पर हरि शब्द की कर्म संज्ञा कौन से सूत्र से हुई है? तो कर्तुरिप्सितमम कर्म। इस सूत्र से भजने के द्वारा, भक्ति के द्वारा किसको सर्वाधिक चाहता है? हरि को। तो इस सूत्र से हरि पद की यहाँ पर कर्म संज्ञा हुई है। अगला प्रश्न है, यवेभ्यो गाम वारयति इति पंचमी विभक्त्यर्थे खाली स्थान ईप्सितः इति सूत्रस्य प्रवृत्ति भवति, रिक्त स्थान पूर्तिं कुरु। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? वारणार्थानाम ईप्सितः। तो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर एक। एक सौ चौदहवां प्रश्न है, गोषु दुह्यमानासु गतः। सप्तमी के संबंध में ये जो सूत्र है जिससे कि ये उदाहरण दिया गया है जिसका, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे प्रश्न पत्रों में ये लगातार रिपीट होता रहा है। तो आपको जो ये है सूत्र यस्य च भावेन भाव लक्षणम, इसको अच्छे से पढ़ना है। इसका ये जो उदाहरण है गोषु दुह्यमानाशु गतः, इसको भी अच्छे से पढ़ना है, क्या इसमें विधान है। तो इसके लिए आप हमारे वीडियो की मदद ले सकते हैं। संस्कृत व्याकरण प्लेलिस्ट में सप्तमी विभक्ति कारक से संबंधित, अधिकरण से संबंधित वीडियो है जिसमें से आप देख सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यस्य च भावेन भाव लक्षणम। एक सौ पंद्रहवां प्रश्न है, षष्ठी च अनादरे इति अनेन सूत्रेण विहितं विभक्ति द्वयम् अस्ति। कौन कौन सी दो विभक्तियां होती हैं इस सूत्र से? तो षष्ठी च अनादरे सूत्र पढ़ते ही आपको जो उदाहरण है इसका, रुदति रुदतः माता गतवती, ये याद आ जाना चाहिए। तो कौन कौन सी विभक्तियों का विधान होता है? षष्ठी और सप्तमी का। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। एक सौ सोलहवां प्रश्न है, देवोत्पत्ति सिद्धांतानुसारेण भाषा केन निर्मिता। देवा, देवोत्पत्ति सिद्धांत के अनुसार भाषा किसके द्वारा निर्मित है? तो उसमें हो जाएगा ईश्वरेण, ईश्वर के द्वारा। एक सौ सत्रहवां प्रश्न है, प्रतीयमानं पुनरन्य अन्यदेव वस्त्वस्ति वाणीषु महाकवीनां यत्र प्रसिद्धावयवातिरिक्तं विभाति खाली स्थान रिक्त स्थान पूर्तिं कुरु। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर रिक्त स्थान में? यहाँ पर होगा लावण्यम इव अंगनासु। एक सौ अठारहवां प्रश्न है, शाद खाली स्थान शब्दों अत्र व्यंजक त्रिधा उपर्युक्तयो रिक्त स्थानयो पूर्तिं कुरुत। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा खाली स्थान में? यहाँ पर होगा वाचको लाक्षणिकः। शाद वाचको लाक्षणिकः शब्दों अत्र व्यंजकः त्रिधा। शब्द तीन प्रकार के होते हैं, वाचक, लाक्षणिक और व्यंजक। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। एक सौ उन्नीसवां प्रश्न है, सत्कार्यवाद सिद्धांतो अस्ति। सत्कार्यवाद सिद्धांत किससे संबंधित है, किसका सिद्धांत है? तो ये हो जाएगा सांख्य दर्शन का। सांख्य दर्शन के विषय में बहुत ही विस्तृत रूप से हमने पढ़ा है। एक अलग से प्लेलिस्ट है सांख्य दर्शन की, जिसमें बहुत डिटेल में पढ़ाया गया है। इसके अतिरिक्त फर्स्ट ग्रेड के लिए इसका एक सार के रूप में भी वीडियो है, रिवीजनात्मक वीडियो है, जो कि चैनल पर अपलोडेड है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं सांख्य दर्शन से संबंधित। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, वाक्यम रसात्मकम काव्यम कस्य आचार्यस्य काव्य लक्षणम। किस आचार्य का काव्य लक्षण है? तो विश्वनाथ कहते हैं वाक्यम रसात्मकम काव्यम। 121वां प्रश्न है, अधोलिखितेषु विकल्पेषु कः रक्षात्मकः क्रियाविधि नास्ति। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी रक्षात्मक क्रियाविधि नहीं है? तो यहाँ पर इसमें साइकोलॉजी के क्वेश्चन भी साथ में ही आते हैं फर्स्ट ग्रेड में, तो ये साइको से संबंधित क्वेश्चंस हैं। कौन सी रक्षात्मक क्रियाविधि नहीं है? प्रतिगमन, प्रक्षेपण, साहचर्य और क्षतिपूर्ति। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, साहचर्यम। 122वां प्रश्न है, 1986 राष्ट्रीय शिक्षा नीति निर्धारक प्रधानमंत्री आसीत। कौन थे 1986 राष्ट्रीय शिक्षा नीति के निर्धारक प्रधानमंत्री? राजीव गांधी। 123वां प्रश्न है, शिक्षण मनोविज्ञानस्य उपरि आधारितः पद्धति अस्ति। शिक्षण मनोविज्ञान पर आधारित पद्धति कौन सी है? तो प्रयोजन पद्धति, क्रीड़ा पद्धति, डाल्टन पद्धति, उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। 124वां प्रश्न है, 1986 राष्ट्रीय शिक्षा नीतौ खालिस्तान विद्यालया उद्घाटिता इत्यत्र रिक्त स्थान पूर्तिं कुरुत। कौन से विद्यालय उद्घाटित किए गए 1986 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार? तो यहाँ पर हो जाएगा नवोदय विद्यालय। 125वां प्रश्न है, भारतीय शिक्षा आयोग कस्य नाम अस्ति। भारतीय शिक्षा आयोग का क्या नाम है? तो यहाँ पर हो जाएगा कोठारी आयोग। 126वां प्रश्न है, परस्पर सूचनाओं तथा विचारों का आदान प्रदान करना इति परिभाषा शिक्षाया क्षेत्रे कस्य तकनीकी शब्दाय कृते प्रदत्ता। परस्पर सूचनाओं का आदान प्रदान करना, इसके लिए क्या टेक्निकल वर्ड दिया गया है? तो इसमें हो जाएगा संप्रेषण, कम्युनिकेशन, ऑप्शन नंबर दो। 127वां प्रश्न है, संप्रेषणस्य विशेषता सन्ति। संप्रेषण की विशेषताएं होती हैं विचार विमर्शः, विचार विनिमयश्च, सूचना प्रदानं, समन्वय स्थापनं च, निर्देश आदेश संदेश प्रेषणम और उपर्युक्त सर्वे। तो यहाँ पर हो जाएगा उपर्युक्त सर्वा। 128वां प्रश्न है, कंप्यूटर सहायित अनुदेशन इति कृते आंग्ल भाषायां कः शब्द समूह प्रयुज्यते? क्या शब्द प्रयुक्त किया जाता है इसके लिए? तो इसके लिए कहा जाता है CAI, computer assisted instruction. 129वां प्रश्न है, कंप्यूटर सहायित अधिगम इति कृते आंग्ल कः शब्द समूह प्रयुज्यते? कंप्यूटर सहायित अधिगम के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त किया जाता है? तो यहाँ पर हो जाएगा कंप्यूटर असिस्टेड लर्निंग, अधिगम होता है लर्निंग, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। एक सौ तीसवां प्रश्न है, शिक्षण कार्य अत्याधुनिकम अनुदेशन माध्यमम वर्तते। शिक्षण कार्य का अत्याधुनिक अनुदेशन का माध्यम कौन सा है? तो ये निश्चित रूप से हो जाएगा कंप्यूटर संगणकम। एक सौ इकतीसवां प्रश्न है, केंद्रीय विश्लेषक इकाई सीपीयू आदायुक्तियाँ इनपुट डिवाइसेस और प्रदायुक्तियाँ आउटपुट डिवाइसेस इत्येतत् प्रकारेण कस्य शिक्षण साधनस्य संरचनाया अंगानि प्रदर्शि प्रदर्शितानि। किस शिक्षण साधन की संरचना के ये अंग हैं? तो CPU, input unit, output unit ये किसमें होते हैं? कंप्यूटर में। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। एक सौ बत्तीसवां प्रश्न है, शैक्षिक तकनीकी अधोक्तेषु पक्षेषु विभाज्यते। शिक्षक तकनीकी को निम्नलिखित पक्षों में विभाजित किया जाता है। ज्ञान संचय, ज्ञान प्रसारः, ज्ञान विकासः, उपर्युक्त सर्वे। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। एक सौ तैंतीसवां प्रश्न है, शिक्षणे प्रयुक्ता एते उपागमा टेप रिकॉर्डर, जादुई लालटेन, चलचित्रम, दूरदर्शनम च कीदृशा उपागमा सन्ति? ये कैसे उपागम हैं जो कि शिक्षण में प्रयुक्त किए जाते हैं? तो ये हो जाएंगे हार्डवेयर उपागमा। एक सौ चौंतीसवां प्रश्न है, दृश्य सामग्री visual aids, graph model, flannel board, bulletin board इत्येते शिक्षण तकनीक्यां प्रयुक्ता उपागमा केन नाम्ना कथ्यन्ते? शिक्षक शिक्षण तकनीकी में जब इनको प्रयुक्त किया जाता है ग्राफ मॉडल इत्यादि को, तो इनको किस नाम से जाना जाता है? तो ये हो जाएंगे सॉफ्टवेयर उपागमा। एक सौ पैंतीसवां प्रश्न है, सॉफ्टवेयर उदाहरणम नास्ति। सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं है। Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint और पेन ड्राइव। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार, पेन ड्राइव। ये सॉफ्टवेयर नहीं है, ये बाहर से डिवाइस दिया जाता है कंप्यूटर में। अगला प्रश्न है, दूरस्थ शिक्षायाः प्रमुखानि अंगानि सन्ति। दूरस्थ शिक्षा के प्रमुख अंग क्या होते हैं? मुद्रित सामग्री, दृश्य श्रव्य सामग्री, मुक्त विश्वविद्यालय, उपर्युक्त सर्वाणि। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। एक सौ सैंतीसवां प्रश्न है, समीचीनाम तालिकाम चिनुत। तो ये मैच करना है। अधिगमम क्या होता है? अधिगमम, अधिगम क्या करता है? तो यहाँ पर है व्यवहारम परिवर्तयति, व्यवहार को परिवर्तित करता है। शिक्षणम क्या होता है? तो शिक्षण होता है अधिगम सरलिम कर, अधिगमम सरलीकरोति पाठ्यक्रमः। पाठ्यक्रम क्या होता है? तो पाठ्यक्रम होता है नियोजित अनुभवान सम्मेलयति और शैक्षिक आयोजनम अनुभवानाम क्रियान्वितीकरणम। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? चार एक दो तीन, सारे उत्तर इसमें चार एक दो तीन है। तो इसमें किसमें है ये ऑप्शन नंबर तीन, तो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर तीन। एक सौ अड़तीसवां प्रश्न है, मस्तिष्क विप्लव विधि ब्रेन स्टॉर्मिंग एक विधि है, किसकी विधि है ये? तो ये है समस्या केंद्रित विधि, ऑप्शन नंबर एक। एक सौ उनतालीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्यायाः रूपरेखा इत्यस्य लेखनं कया संस्थया माध्यमेन अभवत्? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा ये किस संस्था के द्वारा लिखी गई थी, किसके द्वारा ये प्रकाशित है? तो ये हो जाएगा NCERT, option number दो। एक सौ चालीसवां प्रश्न है, शिक्षण प्रतिमानस्य तत्वानि सन्ति। शिक्षण प्रतिमान के तत्व हैं शिक्षण उद्देश्य, शिक्षण संरचना, मूल्यांकन प्रणाली, उपयुक्त सर्वाणी। तो यहाँ पर हो जाएगा उपयुक्त सर्वाणी। एक सौ इकतालीसवां प्रश्न है, कम्युनिस्ट शब्दस्य उत्पत्ति कया भाषया अभवत्? कम्युनिस्ट शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो ये हुई है लैटिन भाषा से। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। एक सौ बयालीसवां प्रश्न है, भाषा प्रयोगशाला कीदृशं शिक्षणोपकरणम् अस्ति? भाषा की जो प्रयोगशाला है वो किस प्रकार का शिक्षण उपकरण होता है? दृश्य उपकरण, श्रव्य उपकरण, दृश्य श्रव्य कोपी नास्ति। तो ये प्रश्न डिलीट कर दिया गया है आरपीएससी के द्वारा। अगला प्रश्न है, अधिगम प्रक्रियायां दृश्य श्रव्य उपकरणानां विशेष भूमिका अस्ति। अधिगम की प्रक्रिया में दृश्य श्रव्य उपकरणों की विशेष भूमिका होती है, ये किसने कहा है? तो ये है यूनिसेफ की परिभाषा। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। एक सौ चौवालीसवां प्रश्न है, अधोलिखित विकल्पेषु व्यावहारिक मनोविज्ञानस्य क्षेत्रे कस्य विकल्पस्य गणना न भवति? व्यावहारिक मनोविज्ञान के क्षेत्र में किस विकल्प की गणना नहीं होती? शिक्षा मनोविज्ञान, नैदानिक मनोविज्ञान, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान या वैदिक मनोविज्ञान। तो यहाँ पर हो जाएगा वैदिक मनोविज्ञान। एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न है, निर्देशन परामर्शयोः च सर्वाधिकः आवश्यकता कस्य आयुवर्गस्य बालकस्य कृते सर्वाधिकं भवति? निर्देशन की और परामर्श की सर्वाधिक आवश्यकता किस आयु वर्ग के बालकों को सर्वाधिक होती है? तो किशोरावस्थायाः बालकस्य कृते, किशोरावस्था के बालकों को। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। एक सौ छियालीसवां प्रश्न है, प्रसिद्धः मनोवैज्ञानिकः ई एल थॉर्नडाइक महोदयेन कस्मिन् वर्षे अधिगमस्य सिद्धान्तस्य अन्वेषणं कृतम्? थॉर्नडाइक महोदय ने किस वर्ष में अधिगम के सिद्धांत का अन्वेषण किया? तो उन्होंने किया था अठारह सौ अट्ठानवे में, ऑप्शन नंबर दो। एक सौ सैंतालीसवां सिद्धांत है, अनुकूलित अनुक्रियाया सिद्धान्तस्य प्रवर्तकः क आसीत्? तो अनुकूलित अनुक्रियाया का सिद्धांत किसका है? I P Pavlov. तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो।
एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न है, निर्मितवाद कंस्ट्रक्टिविज्म संप्रत्यक्ष मार्गदर्शक मार्गदर्शक दस्तावेजो अयम अस्ति। जो निर्मितवाद है उसके मार्गदर्शक दस्तावेज के रूप में किसको जाना जाता है, कौन सा उसका मार्गदर्शक दस्तावेज है? तो ये हो जाएगा एनसीएफ 2005। एक सौ उनचासवां प्रश्न है, गेस्टाल्ट आधारित संप्रदाय अंतर्गते कस्य योगदानं न आसीत्। गेस्टाल्ट आधारित जो संप्रदाय था उसमें किसका योगदान नहीं था? वर्दीमर, कोफ्का, कुर्ट लेविन और कोहलर। तो यहाँ पर क्या होगा? कर्ट लेविन, ऑप्शन नंबर तीन। एक सौ पचासवां प्रश्न है, टर्मेन मतानुसारेण सामान्य बुद्धे बालकस्य बुद्धि कदा पर्यन्तं भवति। तो क्या होता है उसका आईक्यू लेवल? टर्मन के अनुसार जो सामान्य बालक होता है, सामान्य बुद्धि वाला बालक होता है, उसका जो आईक्यू होता है वो होता है नब्बे से और एक सौ दस के बीच में। तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। तो इस तरीके से फर्स्ट ग्रेड में ये जो तीस प्रश्न हैं ये कंप्यूटर से रिलेटेड आते हैं, कुछ मनोविज्ञान से रिलेटेड भी आते हैं, तो आपको इन प्रश्नों की भी तैयारी करनी है फर्स्ट ग्रेड से संबंधित। इसके अतिरिक्त जो 120 प्रश्न हैं वो आपके संस्कृत के पाठ्यक्रम से पूछे जाएंगे। तो इस तरह से आपने ये प्रश्न पत्र देखा तो आपको आइडिया हो गया किस तरीके के प्रश्न, क्या-क्या प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अब इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं, बहुत बड़ा हो गया है ये। लेकिन जाने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और आप इसी तरीके के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने मित्रों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य ही प्रेस कर दें, जिससे आगे जो भी वीडियो अपलोड हो आपको उसके नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।